और आगे भी जो बात चीत होगी किस मुद्दे पर बात चीत होगी अरे बात होगी अब तो पाक अधिकरित कश्मीर पर बात होगी बहनों भाई और किसी मुद्दे पर बात नहीं हो जम्मू और कस्मीर भारत का अंग है अभीन अंग है इसके बारे में कोई कानूनी या समभीदानिक विवाद नहीं है इसलिए एग्रेसिव हो कि जम्मू एन कस्मीर के पी एको को आप भारत का हिस्ता नहीं मानते हो क्या एग्रेसिव नहीं हो जान दे देंगे इसके लिए है। कि आप बताएं कि हमारे यहां पे जो मेडिकल सूलत के लिए हम बात करें तो हमें डिस्परियन की गॉली जो हुआ फ़स्पिताल के अंदर नहीं मिलती थीक है अब इसके बाद आप तालीम पर चले जाएं तो हमारे पास कौन साव यहां पे मेंजारी तालीम है कि हमारे बच्चे जो है वो मेंजारी तालीम असल कर सकें यह basic नीड लगारे जो नफरे जूँनिया के अंदर जो businessman है उनके लिगी special काउंटर है आप कहीं और सफर कारें हैं हर जगा पे जो टेक्सर Oak उसको इज्जत दी जाती है और यह पर तो यहां पे जो टेक्स पेर हैं जो रिटरन जमा करार रहा रहा है वो यहां पे खौषार हो रहा है और उसको कोई सहुलत निमेरी और तो लगड़ इदर शाटंगा और महिंगी है बहुत जाटी सी पेटी है उस दो भटी होती है टोटल 20 रुपेगी देते हैं वह भी मिलती हैं मुसफराबाद में ऐसी पोजिशन हैं मिलती हैं इतनी महिंग बढ़ गई आटा देखें चावल देखें आर्चाह महिंगी है गैस बहुत महिंगी है दुसरा हम लोग वोल्टी नहीं कर सकते गरीब लोगें लगड़ जिलाते हैं यह भी वोत महिंगी आप नहीं ले सकते हैं परशानी हों दिया गड़ी दरा रही नहीं रही तर परशानी है बहुत ज्यादा वर्सा तकरिबं 20-30 कुभी दो गए बहुत पर सकते हैं सामने हैं मेंद रोड सदर ठाना और अमारा रोड शेयर के बीच में रहने के बावजूद अमारा रोड बिलकुल नहीं है हम लोग सेमान जो आतकानों के लिए वो उठाकी लाते हैं और आगे जब हम फराम करते हैं वो सोदा बहीते हैं जो तो वहामें रुपे का 2 चीजवधीज लार्पे में परदेजाता है। जब यहां आया है तो पक्खे भी कोई नहीं था मैंने अपने खरीद कर लाई यह पूछो एंसे और उसके बाद कुरसिय नहीं थी कुरसिय भी मैंने लाई लाई लगन बैठ थे इसलिए आप देखें इतनी आले खराब है इनके पास अपरेटर कोई भी नहीं है कुछीने खराब होती हैं उसने हमारे तीन गंटे सतरह जाय हुगए है स्टाफ ठीक है स्टाफ कर मुझे कोई शिकायत नहीं है लगन के पास कुछ हो तो तब करते हैं और पीछे से जो बेज़ते हैं वो भी पास सब हमें जो जरूरत है को चीज़े हम दे देते हैं अपनी ले मिनिस्टर रही है लेकिन मैंने कभी इनको यहसानी कहा मैंने कहा कि जो चीज़ जरूरत आपको होती हैं हम देते हैं बड़ी बात है यह सुबह देखते हैं अपरेटर कोई भी है और इसलामबाद से आए काम तो नहीं चलता है ना दूसरा यह है कि आप यह देखें यह खरा ले गए वाबड़ा का जो नजाम है यह इनतहाई नायल नाकस और बॉगस किसम का नजाम है जितनी भी बिजली की मैंन सेप्लाई लाइनें गुजर रही है वो लोगों के गरों के उपर से गुजर के जा रही है पहली सेफटी तो यह आम लोगों को नहीं है दूसी सेफटी बाद लोगा तो नंगे आतों जो है इतनी हैवी विल्टेज के पर यह चड़े होते हैं बचारे और जो अफसराने बाला होते हैं इनको जनवारों की तरह इस्तमाल करते हैं इनकी फरन्डिंग होती है जो भी जो है आपका जो इसको अपरेट करने लिए ओपर खंभी के और इनके पर गलावज जायते हैं जो एलेक्ट्री सिटी रिजेस्टन्स होते हैं अगर लाइट आन्म करे आ भी जाय तो जह जायना उनकी जान बची रहती है लेकर यहां कुछ नहीं है जो है बिल्ली मीटर के जहना प्लास्टिक गलावज होते हैं वह जो जो हैना अलकी से सोज मनज़त था जिस तरह जो है इनकी मुझम्मत की जाए जितनी भी कम किये कम है लेकिन अवाम कि सवाले से निकलना होगा कम से कम जो है इनको सेफ्टी मईयर भी दी जाए और आएंदा जो है इसे कोई वाकियात पेश्चिना जाए ने डूमर रही तासा के दिता निए चाह होता हुआ आपने खोटे टोले से किसम दी बनी कोई गड़ियां से ने बनी कोई बच्चां सकूले निया मीटी ना मीटी हुए रोल पाणिया है तेनी सकती जीता साहब ही कम ने पाणी शिराथ चाहिए आप शांळे रोल बच्चे यह वर्दिया किरा पास या तुह होआँ हुकूमत के कोई एक्तामाद भी नहीं है यहां आला ताला ने जो चश्में पैदा किये थे वो भी बंद किये हुए है। हुकूमत ने हमारा द्रिया चीन लिया है दो द्रियाओं की सरजमीन मुझफराबाद द्रिया नीलम को डाइवर्ट कर दिया गया है और मुझफराबाद शहर इस वकट पानी के शदीद तरीन बौरान का शिकार इसके बावजूद के यह चश्में और द्रियाओं की सरजमीन है इस वक्त जहां पे मैं रह रहा हूं उसको ओल्ड सिटी कहते हैं वहां पे तो पानी हर वक्त मौझद रहता है चार दिन से वहां पे भी पानी नहीं है बाकी सेर की तो बात यह लग है 88 करोड गतर लाख रुपया इन लोगों ने वापड़ा से लिया है अपरिल में अकाउंट में शिफ्ट हो चुका है और खेंचा तानी इस वक्त मौझूद है इन्होंने इंटेक वियर बनाना था वो भी नहीं बनाया और महंगाई जो है वो रोज बरोज बढ़ती जा रही कि कीमतों में कितना इजाफा हो चुका होगा इन लोगों ने अभी तक वो पैसा इस्तमाल नी किया मैज इसलिए कि अपने अपने ठेकेदार हैं उनको देने के लिए यहां पे मिनिस्टर यहां पे सेक्टरीज यह सारे इन्वाल में उसकी वज़ए से 88 करोड गतर लाख कि डिकलेर किया गया था कि आजाद किश्मीर में हकोमती स्था पर 2019 को सिहती साल के तोर पर मनाया जाएगा इसमें जगा जगा इवेंट्स होंगे हर शेर हर जिल्म में इसका इवेंट्स का इनकाद होना था जब हमारी पहली कानफरंस हुई थी उसमें यह सारी चीज़ डिक दिया गे हाली में एक नेशनल लेवल का इवेंट्स जो पैरा गलाइडिंग और पूरे इंटरनेशनल लेवल के लोग जिसमें 55-56 ममाले के लोगों ने आना था उसमें हमारे मजफराबाद में काफी टूरिजम के लिहाद से काफी इंप्रूमेंट होनी थी लेकिन वो नुकसान हुए वो औरहाल मजफराबाद में भी और अवराल पूरे अज़ाद किश्मीर में भी इसका नुकसान हुए है और टूरिजम इंडरस्ट्रि मेकमल तोर पर तबाव चुकी है निलम वैली के तमाम होटल और गैस्ट आउजिस मेकमल तोर बंद हो चुके हैं और ब बिरोजगारी की इंतहा हो गई हुई है लेकर इस वक्त यो मजफराबाद में खाली मजफराबाद की स्टुवेशन यह है कि बिल्कुल कुछ मी नहीं इस वक्त कर दिया है इन्होंने यह अगर फाइल पुट अप करें इसकी और इसको तवजुद दें तो फिर यह सहात का साल हम आगे चल कर एक, दो, तीन, चार माँ बाद बात कर सकते हैं और नवजवानान आपके सामने हैं होटलों की सुचवेशन आपके सामने हैं लोगों ने इन्वेस्टमेंट की है लेकिन इन्वेस्टमेंट करने के बाद भी उनको उसका कोई खातिरखा रिजल्ट सामने नही कि लोगों ने जो होटल बनाए गेस्ट आउस बनाए उनको वो मुकमल तोर पे अब उसके जो एक्सपेंच और जो भी पूरी ने कर पर रहे हैं उन्होंने जो इन्वेस्टमेंट की है वो दाएं बाएं से लिए उसमें भी उनकी परेशानी जो है ना लाहक हो चुकी है